IGNOU January 2023 session new admission confirm होने के बाद अब आगे क्या, एडमिशन के बाद Assignment, एग्जामिनेशन, ReRegistration कब क्या करना होगा, आज की इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल मिलने वाली है। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप इग्नू से कोई भी कोर्स, डिग्री, सर्टिफिकेट, डिप्लोमा समय पर करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करना। अगर आपको कोई भी चीज़ जानकारी नहीं होगी डेट्स के बारे में कि कब क्या करना है तो आप कोई ना कोई गलती कर दोगे, जिस वजह से आपकी डिग्री, डिप्लोमा या सर्टिफिकेट डिले हो सकता है। आज की इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल बताने वाला हूं ताकि आप सभी लोग अपने डिग्री, डिप्लोमा, सर्टिफिकेट को टाइम पर कंप्लीट कर पाएँ। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक जरूर देखना। साथ ही चैनल पर पहली बार आए हो, मेक श्योर आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा लें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। आज फ्रेंड बात करते हैं कि आपके न्यू एडमिशन कंफर्म होने के बाद भाई आपको आगे क्या करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे बात आती है कि भाई एडमिशन कंफर्म हो गया, पहला काम जो मैं सभी स्टूडेंट को करने को बोलता हूँ वो है अपना स्टेटस चेक करो, अपना रजिस्ट्रेशन स्टेटस चेक करो, क्योंकि इससे आपको पता लगेगा कि आपने किस प्रोग्राम में एनरोल किया। अब मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट एडमिशन लेने के बाद कंफ्यूज भी हो जाते हैं कि भाई हमारे कोर्सेज कौन से हैं, कोर्स कोड क्या है, कोर्स टाइटल क्या है, उनको जानकारी नहीं होती। आप लोगों को री-रजिस्ट्रेशन सॉरी रजिस्ट्रेशन डिटेल्स में सारी इन्फॉर्मेशन मिलेंगी कि आपने किस सेशन में एडमिशन लिया है, आपका करंट स्टडी सेंटर क्या है, रीजनल सेंटर क्या है, आपके कोर्सेज कौन से हैं। कोर्सेज के बाद जो महत्वपूर्ण बात आती है कि भाई कोर्सेज पता लग गए तो इसके अकॉर्डिंग आप तैयारी कर पाएंगे। बुक्स आप लोग ई ज्ञान कोष से डाउनलोड कर सकते हो। अब ई ज्ञान कोष से डाउनलोड करने के लिए इसलिए भी बोल रहा हूँ बिकॉज इग्नू में हार्ड कॉपी बहुत डिले आती है भाई। आपकी हार्ड कॉपी कई बार स्टूडेंट को एग्जामिनेशन के बाद भी मिलती है। इसका एक अल्टरनेट मैं आपको प्रोवाइड करूँ, अगर आप दिल्ली से बिलोंग करते हैं तो इग्नू के मैदानगढ़ी हेड ऑफिस जाके अपनी बुक्स को ले सकते हैं एडमिशन कंफर्म होने के फोर्टी डेज़ के बाद में। ओके, तो वहाँ से आप बुक कलेक्ट कर सकते हैं। आपको आईडी कार्ड लेके जाना है जो कि आपको वहाँ पे दिखाना पड़ता है। अब बुक्स हो गई, इसके बाद में बात आती है सबसे इंपॉर्टेंट जो कि इग्नू में कंपलसरी पार्ट है, वो है आपकी Assignment. जी हाँ, Assignment आपका कंपलसरी पार्ट है बिकॉज अगर आप इग्नू से कोई भी कोर्स करना चाहते हो जिसमें Assignment की वेटेज रहती है, Assignment की किन्हीं कोर्सेज में थर्टी परसेंट वेटेड वेटेज होती है, किसी में ट्वेंटी परसेंट। जिन कोर्सेज में लेबोरेटरी इंक्लूडेड है वहाँ पे ट्वेंटी परसेंट डाइल्यूशन हो जाती है। वहीं पे भाई अगर आपका थ्योरी प्लस Assignment है तो थर्टी सेवेंटी रेशियो रहता है। बाकी डिटेल में जानने के लिए आप लोग डेडिकेटेड वीडियोस देख सकते हैं कि आपका रिजल्ट किस प्रकार से बनता है, ओवरऑल परसेंटेज कैसे कैलकुलेट करते हैं। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा।
आगे बात करते हैं कि भाई Assignment आपको कब सबमिट करने होंगे। Assignment को मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर आप जुलाई 2022 सेशन में एडमिशन लिए हो या फिर January 2023 Session में न्यू एडमिशन लिए हो, आपको कब करना है उस पर बात कर लेते हैं। देखिए, इग्नू में ये सेमेस्टर वर्क रहता है और जनरली ये स्टूडेंट्स को एनुअली ही सबमिट करना है। जिस टर्म एग्जाम में आप अप्लाई करने जा रहे हो उस टर्म एग्जाम के लिए आपको सबमिट करने होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल जिन स्टूडेंट ने जुलाई 2022 सेशन के अंदर न्यू एडमिशन लिया है वो जून 2023 के टर्म एग्जाम में अपेयर होंगे, जिनका एनुअली मोड प्रोग्राम है। उनको Assignment 30 अप्रैल 2023 से पहले सबमिट करने हैं। वहीं जिन स्टूडेंट ने अभी फ़िलहाल के सेशन जो January 2023 Session है उसमें एडमिशन लिया है तो आपको 31 अक्टूबर 2023 से पहले Assignment को सबमिट करना होगा। अब बात आती है Assignment कहाँ करने हैं, तो Assignment आपको अपने स्टडी सेंटर्स पर सबमिट करने होते हैं और इसके लिए आप अपने स्टडी सेंटर्स के कोऑर्डिनेटर हैं उनसे संपर्क कर सकते हैं या फिर अपने रीजनल सेंटर की वेबसाइट को विजिट कर लें। ये तो बात हो गई आपकी Assignment के विषय में। इसके आगे एक और पॉइंट है जो है आपकी एग्जामिनेशन। अब देखिए, एग्ज़ाम काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। अगर आप इग्नू से एडमिशन लेने के बाद एग्जामिनेशन नहीं दोगे या फिर एग्ज़ाम फॉर्म डिले कर देते हो, पहले तो अगर आप लेट फीस के बाद में भरते हो तो आपको जो लेट फीस है वो भी पे करनी होगी, ग्यारह सौ रुपये जो आप पे एक फटका लग जाता है। दूसरा, अगर आप एग्जामिनेशन की पूरी डेट्स निकल जाती हैं तो आपका वहाँ पे सेमेस्टर या ईयर लॉस हो जाती है, समझ लो। आप फिर नेक्स्ट सिक्स मंथ बाद अप्लाई कर पाएंगे, यानी कि आपका सिक्स मंथ टोटली वेस्ट हो रहा है वहाँ पर। तो आप लोगों को ये गलती नहीं करनी। आपके एग्ज़ाम, अगर आपने January 2023 में एडमिशन लिया है और आपका एनुअल मोड प्रोग्राम है तो आपके एग्ज़ाम दिसंबर 2023 के टर्म एग्ज़ाम में होंगे। एनुअल मोड प्रोग्राम वो सभी C B C S candidate जिनके पास में C B C S courses है, B S C G, B com G, B A G etcetera, तो आप लोग का एग्ज़ाम जो है दिसंबर 2023 में होगा। मास्टर डिग्री के सभी programme except M C and M S C environmental studies आप लोगों के एग्ज़ाम भी दिसंबर 2023 में होंगे। बाकी जिनका सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम है वो जून 2023 में अप्लाई कर सकते हैं एग्जामिनेशंस के लिए। इग्नू के एग्ज़ाम दो टाइम होते हैं, एक जून के टर्म एग्ज़ाम, दूसरे दिसंबर के टर्म एग्ज़ाम। उसके अकॉर्डिंग जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपको कब अप्लाई करना है, आप अप्लाई कर सकते हैं। और किसी कारणवश आप अपने टर्म एग्ज़ाम में अप्लाई नहीं कर पाते हैं तो आप जो नेक्स्ट टर्म एग्ज़ाम है उसमें अप्लाई कर सकते हैं। जैसे जिन स्टूडेंट को जून 2023 में एग्ज़ाम देने थे वो किसी कारणवश नहीं दे पाते हैं तो वो नेक्स्ट टर्म एग्ज़ाम यानी कि दिसंबर 2023 के टर्म एग्ज़ाम में अपेयर कर सकते हैं।
देखिए, Assignment हो गए, एग्जामिनेशन हो गया, अब महत्वपूर्ण बात ReRegistration. ReRegistration के बारे में ही बात कर ली जाए। देखिए, ReRegistration आपके नेक्स्ट ईयर या फिर नेक्स्ट सेमेस्टर का इनरोलमेंट होता है, जिसमें आप फीस पे करते हैं, कोर्सेज सेलेक्ट करते हैं और भी कई सारे पॉइंट जो आपको सिलेक्ट करने होते हैं, जैसे आपका स्टडी मटेरियल किस पे में आपको चाहिए, हार्ड कॉपी चाहिए या फिर सॉफ्ट कॉपी, वो भी आप यहीं पर सिलेक्ट करते हैं। ReRegistration अगर आप टाइम पर नहीं करते हैं, और पहले तो मैं बात कर लेता हूं कि आपको कब करना होगा। जिन स्टूडेंट का एनुअल मोड प्रोग्राम है, January 2023 में न्यू एडमिशन लिया है, तो आपको नेक्स्ट January 2024 में करना होगा अपने सेकेंड ईयर का ReRegistration. अगर आपका सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम है तो आपको सेकेंड सेमेस्टर के लिए जुलाई 2023 के अंदर अप्लाई करना होगा। ReRegistration का ये सेम पोर्टल रहता है और यहाँ पे बस चेंज हो जाता है कि भाई जो सेशन चल रहा है उसका यहाँ पे नेम हो जाता है, बाकी आप अप्लाई कर सकते हैं। प्रोसीजर मैंने ऑलरेडी ReRegistration वाली वीडियो में कवर किया है कैसे आपको अप्लाई करना होता है। तो स्टूडेंट, ये थी जानकारी आपके न्यू एडमिशन के बाद Assignment, एग्जामिनेशन और ReRegistration की। देखिए, ये सभी कंप्लीट होने के बाद में जब आप एग्जामिनेशन का क्लियर कर लेते हो और आपका जो पूरा कंप्लीट प्रोग्राम है वो हो जाता है, सभी कोर्सेज में आप पास हो जाते हैं, आपका रिजल्ट आ जाता है। उसके बाद में आपकी जो मार्कशीट है वो आपको कोरियर के थ्रू मिल जाती है, वो बाय पोस्ट आपके घर पर 40 डेज़ में जैसे ही आपका कंप्लीट होता है स्टेटस आपके घर पे पहुंचा दी जाती है। इसके अलावा जो ओरिजिनल मार्कशीट है, जो डिग्री है सॉरी, वो आपको कन्वोकेशन के जरिए मिलती है, जो कि अभी फ़िलहाल कन्वोकेशन भी चल रहे हैं इग्नू की ओर से। अगर आपने जून 2022 या फिर ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने जून 2022 या फिर दिसंबर 2021 में कंप्लीट किया है इग्नू से कोई भी प्रोग्राम, डिग्री सर्टिफिकेट या डिप्लोमा, तो आप लोग कन्वोकेशन में अप्लाई कर सकते हैं और आपकी जो ओरिजिनल डिग्री है वो आपको मिल जाएगी। सो, आज की इस वीडियो में हमने कंप्लीट जर्नी पे बात की, होप कि आपको समझ आया होगा। मैंने अपनी ओर से बहुत विस्तार में बताने की कोशिश की, अगर कोई कमी रह गई हो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, Instagram पे डीएम कर सकते हैं। बाकी हमारी वेबसाइट पर जरूर विजिट करना, आपको यहाँ पे बहुत सारा मटेरियल मिलेगा जो आप इजीली एक्सेस कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है, सभी मटेरियल आप ही के लिए है, आप लोग यूज़ करिए, पढ़िए इसे और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के साथ में शेयर करिए। आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना, पसंद आई तो लाइक कर देना। ऐसी और वीडियोस पाने के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय दोस्तों।